Hello friends, this is a pick a card reading और आप देख सकते हैं दो ऑप्शंस हैं हमारे पास और हम चेकआउट करने वाले हैं नेक्स्ट फिफ्टीन डेज आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी क्या रहने वाली है, राइट right? आपकी एनर्जी क्या रहेगी आपके पार्टनर के लिए और आपके पार्टनर की एनर्जी क्या रहेगी आपके लिए। तो आप देख सकते हैं हमारे पास दो ऑप्शन है, red is like first option and yellow one is like second option. तो कोई भी एक ऑप्शन पिक आउट कर सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं रेड uh, जिन्होंने चूज किया है, राइट right? चलिए तो यहाँ हम देखेंगे पहले तो आपकी एनर्जी, आपकी करंट लव एनर्जी आपके पार्टनर की तरफ आखिर क्या है नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में। आपकी जो मेरे व्यूअर्स हैं उनकी love energy, I am not ready yet, तो या राइट, तो आप थोड़ा स्किप कर सकते हैं वीडियो को। मेरे व्यूअर्स की लव एनर्जी उनके पार्टनर के लिए नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आखिर क्या रहने वाली है। Eight of water and page of fire, दो कार्ड सेम वे में हम आपके पार्टनर के लिए लेंगे। आपके पार्टनर की लव एनर्जी आपके लिए नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आखिर क्या रहने वाली है। Six of air, nine of earth, okay, bottom of the deck queen of fire. तो ये म्यूचुअल एनर्जी ये है कि आप दोनों अपनी इंट्यूशन को सुनते हुए नजर आएंगे, ठीक है। तो आपकी एनर्जी की बात कर ली जाए तो यहाँ आप जो है अपने फ्यूचर को लेकर कॉन्शियस हैं। पेज ऑफ फायर की एनर्जी जो है यहाँ पे वो शो कर रही है, मतलब फ्यूचर में ये रिलेशन कहाँ जा रहा है, आप कहाँ जा रहे हैं यहाँ से, तो दूरदर्शिता, ठीक है, तो वो वाली एनर्जी है यहाँ कि आप फ्यूचर को लेकर कुछ सोच रहे हो जैसे, ठीक है। दूसरी बात, दूर से हो सकता है आप अपने पार्टनर को स्टॉक कर रहे हैं। इस कार्ड के दो मतलब हैं जो मैंने बता दिए हैं। और एट ऑफ वाटर है अपनी इंट्यूशन को सुनना, एक स्टेप आगे लेना, क्योंकि जिस जगह पे आप खड़े हैं वो सिचुएशन आपको सर्व नहीं करती। तो आपकी इंट्यूशन आपको गाइड कर रही है कि एक कदम आगे बढ़ाइए और आप वेट कर रहे हैं कब ये शिप जो है किनारे पे पहुंचे और आप उस पर चढ़ जाएं। आप बस तैयार ही बैठे हैं, आपको कोई मौका मिले किसी डायरेक्शन में जाने का और आप कदम बढ़ा देंगे। आप वो नहीं कि सामने चीज खड़ी है तो आप सोच रहे हैं जाऊं कि ना जाऊं, आप जस्ट ताक लगा के बैठे हैं कि यस बस मैंने तो आगे ही बढ़ना है, पीछे मुड़ के अब नहीं देखना। ऐसी आपकी एनर्जी है। चलिए आपके पार्टनर की एनर्जी देख ली जाए। ये आपके अगले पंद्रह दिन की एनर्जी होगी, ठीक है। आपके पार्टनर के अगले पंद्रह दिन की क्या एनर्जी होगी, तो यहाँ सिक्स ऑफ एयर है, नाइन ऑफ अर्थ है। टोटली सिंगल एनर्जी रहने वाली है, सेल्फ लव करने वाले हैं, ठीक है, अपनी मनी पे फोकस करने वाले हैं, अपनी टेक केयर खुद अच्छे से करने वाले हैं और यहाँ पे आगे बढ़ रहे हैं। देखिए आगे बढ़ने की एनर्जी यहाँ दोनों की ही है, यहाँ आप अपनी इंट्यूशन को सुनते हुए आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ ये इंसान जो है वो आपके साथ आगे बढ़ना चाहता है, बट ये सिंगल है, टोटली इंडिविजुअल पावर में है। अगले पंद्रह दिन में ये इंसान सिर्फ खुद पे फोकस करेगा, खुद की मनी पे, खुद का सेल्फ लव, और वाइब्रेशन बहुत हाई है, कॉन्फिडेंस होगा पूरा, और आगे बढ़ना चाहेगा आपके साथ मिलके, ठीक है। देखिए यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है ये जो शिप है वो ये है, आप इंतज-, कहीं ना कहीं इंतज़ार कर रहे हैं इस इंसान के आने का, और ये इंसान जो है यहाँ लग रहा है कि ये इंसान भी आपकी तरफ आना चाहता है। ये दोनों ही कार्ड्स देखिए आप किस तरीके से मैचिंग हो रही है। आपका पार्टनर भी आपकी तरफ आना चाहता है और आप भी इसी, इसी का इंतज़ार कर रहे हैं कहीं ना कहीं। हालांकि आप दूर से अपने पार्टनर को स्टॉक कर रहे हैं या फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं, आपका पार्टनर अपनी सिंगल पावर में है और अब वो आपके साथ जो है जो भी डिस्टर्बेंस थी उसे ख़त्म करना चाहेगा, क्लियर करना चाहेगा नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में, राइट। चलिए यहाँ से हम कुछ मैसेजेस लेंगे। फीलिंग्स क्या है आपके पार्टनर की आपकी तरफ नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में, आपके पार्टनर की फीलिंग्स आपके लिए आखिर क्या रहेगी। एम्परर, व्हील ऑफ फॉर्च्यून, आपके पार्टनर की फीलिंग्स आपके लिए क्या रहेगी। इतने सारे कार्ड्स नहीं लेंगे हम। आपके पार्टनर की फीलिंग आपके लिए, वाओ, पेयर आ चुका है यहाँ, ऑफर भी आ रहा है bottom of the deck, knight of cups. तो यहाँ आप दोनों ही एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं, आप भी इंतज़ार कर रहे हैं, वो भी आना चाहता है। तो यहाँ कई बार ये एनर्जी ऐसे होती है कि दोनों डिफरेंट मोड में देख रहे हैं, बट ये कार्ड्स ऐसे आए हैं। आप दोनों ही अपनी इंट्यूशन को सुनते हुए, दोनों ही कॉन्फिडेंस लेवल आप दोनों का बहुत हाई है, परफेक्ट मैच है, इक्वल मैच है, मैच्योरिटी लेवल इक्वल है, सेम वाइब्रेशन में है, और दोनों ही फायर साइन भी स्ट्रांगली हो सकते हैं। वैसे मैं आपको यहाँ सारे साइंस बताऊंगी, यहाँ अर्थ साइन भी हो सकता है, फायर साइन भी हो सकता है, वाटर साइन भी हो सकता है और एयर साइन भी। ऑलमोस्ट सारे साइंस हैं। बट यहाँ जो आपका कपल है ना, पैशन बहुत है आप दोनों के दिलों में एक दूसरे को लेकर। आप दोनों ही जो हैं अट्रैक्शन काफ़ी फील करते हैं एक दूसरे को लेकर। यहाँ पैशन की कमी नहीं है, राइट। अपनी इंट्यूशन को सुनते हुए आप दोनों की इंट्यूशन एक दूसरे की तरफ ही भेज रही है आपको। और यहाँ मुझे कुछ चेंजेस आते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर चाहता है, ये आपके पार्टनर की एनर्जी ही निकाली थी मैंने, फीलिंग्स, चेंजेस चाहता है आपका पार्टनर यहाँ, ठीक है। हालांकि अभी भी स्टबर्न सी एनर्जी तो वहाँ है, बट जस्टिस करना चाहता है, कहीं ना कहीं अपनी इंट्यूशन को सुन रहा है। यहाँ पे अभी तक अगर कुछ नहीं था तो कुछ चेंजेस लाना चाहता है, इस कनेक्शन में कुछ बदलाव लाना चाहता है by offering you their cup. ये इंसान धीरे धीरे आपको अपना लव का ऑफर देना चाहता है, आपके साथ आगे बढ़ना चाहता है, ठीक है। ये स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग एनर्जी निकल के आई है। चलिए अब सॉन्ग ले लेते हैं।
ओके, पाइल नंबर वन के पार्टनर की तरफ से तो यहाँ हमारे पास है तू थोड़ी देर और ठहर जा। तो ये इंसान चाहता है आप थोड़ी देर और वेट करें इस इंसान की, क्योंकि ये आपकी तरफ आने की प्लानिंग कर रहा है, राइट। तो ये थी आपकी छोटी सी love reading. चलिए अब हम चलते हैं पाइल नंबर टू वालों की तरफ। जिन लोगों ने भी येलो कलर चूज किया है, वेट अ सेकेंड फ्रेंड्स, आप स्किप कर लीजिएगा वीडियो को। ओके, let me shuffle. तो हम यहाँ सबसे पहले देखेंगे नेक्स्ट फिफ्टीन डेज में आपकी लव एनर्जी क्या रहने वाली है आपके पार्टनर के लिए, जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज किया है। आपकी लव एनर्जी क्या रहेगी? नाइन ऑफ अर्थ। आपकी लव एनर्जी क्या रहेगी अपने पार्टनर के लिए for the next fifteen days? Fool card. आपके पार्टनर की लव एनर्जी क्या रहेगी आपके लिए for the next fifteen days? Six of water, one card more. आपके पार्टनर की लव एनर्जी आपके लिए for the next fifteen days. Okay, क्या आया है? Four of water. Okay, bottom of the deck हम देखेंगे एम्प्रेस। यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है जो मेरे व्यूअर्स हैं वो एम्प्रेस की एनर्जी में है। ये एनर्जी आपके पार्टनर की नहीं आपकी है। नो मैटर आप लड़का हो लड़की हो, बट आप एम्प्रेस मोड में हैं। एम्प्रेस मोड में कहने का मतलब है हाई वाइब्रेशन में है, सिंगल हैं, खुद पे कॉन्फिडेंस है, अपनी क्रिएटिविटी लेवल पे काम कर रही हैं, तो खुद में काफ़ी हाई वाइब्रेशन में हैं आप। काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र आ रही होंगी लोगों के अकॉर्डिंग, लोग अट्रैक्ट हो रहे होंगे आपसे। क्रिएटिविटी बहुत है, केयरिंग नर्चरिंग बहुत है, न्यू आइडियाज़ को जन्म दे रहे होंगे किसी भी वे में, ठीक है। बट आप शाइन कर रहे हैं जो भी हैं जैसे भी हैं, ठीक है। कोई लोचा नहीं है, इमोशनल लोचा नहीं है, हाई वाइब्रेशन में है, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई है और आप खुद काफ़ी मैच्योर हो गए हैं, राइट। चलिए बात कर ली जाए आपकी एनर्जी नेक्स्ट फिफ्टीन डेज। आप देख रहे हैं कितने ब्यूटीफुल कार्ड आए हैं, nine of earth fool card. ये आपकी एनर्जी रहने वाली है अगले पंद्रह दिनों में। तो क्या है ये एनर्जी? ये है आप सिंगल रहने वाले हैं, अपनी मनी पे काम करते हुए नजर आएंगे, खुद पे काम करते हुए नजर आएंगे, कॉन्फिडेंस लेवल आपका हाई रहेगा, वाइब्रेशन हाई रहेगी। तो यहाँ टोटली जो एक एनर्जी है, oh my god, wait a second friends, okay, तो यहाँ जो आपकी एनर्जी है वो यहाँ शो हो रही है कि आप बहुत इंडिपेंडेंट सॉर्ट ऑफ एनर्जी जो है आपकी वो देखने को मिलेगी। और साथ ही फूल की एनर्जी दिखा रही है कि आप नए नए रिस्क लेना चाहेंगे अपनी लाइफ में, मस्त मौला बन के आगे बढ़ते होंगे, कोई टेंशन नहीं है, कोई फियर नहीं है, कोई रिग्रेट नहीं है, कुछ नहीं है। आप बहुत हाई वाइब्रेशन में हैं जो है सो है, आप अपना मस्त मौला हँसते खेलते हुए आगे बढ़ते हुए नजर आएँगे यहाँ। नो मैटर what, एक नई शुरुआत ज़ीरो से करते हुए नजर आएँगे। वहीं आपके पार्टनर की एनर्जी देख ली जाए, यहाँ हीलिंग चल रही है आपके पार्टनर की। आप देख रहे हैं ये, ये देखिए, आपके बिना जो है इस इंसान का ये हाल है करंटली, अगले पंद्रह दिनों में ये ऐसे रहने वाले हैं। तो ये इंसान जो है काफ़ी वुंडेड है, ठीक है, और अगले पंद्रह दिन में क्या होने वाला है, इस इंसान की हीलिंग होने वाली है। हीलिंग पे फोकस रहेगा इस इंसान का, ठीक है। हीलिंग चल रही है आपके पार्टनर की किसी न किसी वे में। हीलिंग के लिए कुछ कर सकता है आपका पार्टनर, म्यूजिक और कोई थेरेपी और बाइन्यूरल बीट्स और व्हाट एवर। तो यहाँ एक तरह की हीलिंग फेज चल रहा है आपके पार्टनर का। प्लस आपका पार्टनर ना अकेले रह रह के थक गया है, अब वो जो भी कन्फ्लिक्ट्स थे आप दोनों के बीच में उसे सॉर्ट आउट करना चाहता है, ठीक है। अब ये जैसे टायर्ड हो चुका है, एग्जॉस्ट हो चुका है, हीलिंग चाहिए और उन्हें पता है ये हीलिंग की एनर्जी कहीं ना कहीं आप ही उन्हें दे सकते हैं। तो ये इंसान जो है अब चाहता है कि अब मैं ये बर्डन और जो है कैरी नहीं कर सकता। चलिए देखते हैं इस इंसान की फीलिंग क्या रहेगी आपके लिए अगले पंद्रह दिन तक। इस इंसान की फीलिंग क्या रहेगी आपके लिए next fifteen days. Ace of swords, communicate करना चाहता है ये इंसान आपके साथ, बातचीत करना चाहता है एक नई शुरुआत के लिए। आपके पार्टनर की लव एनर्जी क्या रहेगी, ये देखिए हीलिंग, हीलिंग ब्लेसिंग्स, क्योंकि आप उनके लिए एक ब्लेसिंग का काम करते हैं, हीलिंग का काम करते हैं। मिस कर रहा है आपको बुरी तरह ये इंसान। अगले पंद्रह दिन में इसकी एनर्जी क्या रहेगी, तो आ चुके हैं दो cards, six of pentacles and the king of swords. ये इंसान आपको बहुत बुरी तरीके से मिस कर रहा है, हालाँकि एंगर इश्यूज भी अभी इस, इस इंसान के गए नहीं हैं, ठीक है। एंगर इश्यूज अभी भी वही हैं, वहीं के वहीं, एटीट्यूड नहीं चेंज हुआ अभी। बैलेंस बना रहा है, हालाँकि कम्युनिकेट करने के लिए डेस्परेटली मरा जा रहा है, ठीक है। न्यू बिगनिंग चाहता है, डिवाइन की ब्लेसिंग्स के रूप में देखता है आपको, और इसे पता है आप ही हैं जो इसे हील कर सकते हैं। तो ये हील करना चाहता है खुद की पेन को, बैलेंस बनाना चाहता है, कम्युनिकेट करना चाहता है, न्यू बिगनिंग चाहता है। हालाँकि एंगर इश्यूज अभी भी देखने को मिल रही हैं। बॉटम ऑफ द डेक देखेंगे, सोलमेट की तरह देखता है ये इंसान आपको। स्टक है किसी वजह से, नो कम्युनिकेशन है किसी वजह से, स्टकनेस है, बट आपको देखता है ये सोलमेट के रूप में। म्यूचुअल लव एनर्जी है यहाँ, एक तरफा नहीं है, ठीक है। इस इंसान को भी पता है, शेयर करना चाहता है अपना लव आपके साथ, ठीक है। चलिए सॉन्ग देंगे अब हम नंबर टू वालों के लिए उनके पार्टनर की तरफ से। चलिए, एक अजनबी हसीना से मुलाकात हो गई, राइट। ये था सॉन्ग आपके लिए। कैसी लगी आज की रीडिंग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.